आई फ्रेंड्स में हूँ जितेंदर सिंग राज प्रोईद और आप देख रहे हैं टेक्निकल बगत सिंग दोस्तों तो आज मेरे पासे वीवो का वाइट 20 जो अभी हाल लेटर्स नहीं आया है मेरे पास यह 4GB RAM के सा 64GB ROM और जैसा कि वीवो का फॉन अभी का वाइट 20 भी आया है तो अभी इसको करते ओपन तो और देखते हैं किस तरह का यह कैसा नहीं है तो ठेसा कि फर्स सेढिंग मैं ओपन किया है तो पहले ही box में कुछ इसटाइप का निकलेगा जो इसके बार में details हैं गयान बिरीबात भी इसको परके आप इसके बार में जैन का रिलेस रिए थे उसको रहते है साइड में और जैसा कि cover कावर काफी उसको रखते हैं साइड में और निचे के साइड में और आते हैं निचे के साइड के सब्सक्राइब नहीं के बद रहेगा जो 18W आप देख सकते हैं अब भी इसको हटा देते हैं अब भी आते हैं मैं फंक्शन के तरफ तरफ भी इसको में अटा दिया रएक और आप कलर शेटिंग आप देखे सकते हैं किया साथ यो का इस टाइब का अब अब देखे की फीके नार्मल चार्जिंग केबल और अब व्याइब का दोस्तों करते हैं अब इसको आप दोस्तों जो फोन हो गए ओन और स्कीरिन की बाद को तो काफी मश्वाइब उसक्राइब काफी में आए अधिर जैसे की अपफिम ये wonderful डासके दोश्तों काफी मस्र रहेडी क्यूंकि एसी बेटरी बहुत लिखने को मिलती है अगर इक कीमेरा की लिएटी की बा importantes के भी शुत है अगर इसी कि वाक्स को जैसा की मीरा भी लिया है और करते हैं क्लिक और देखते हैं केमेरा की तो काफी मज़ेतार लेटिया था है जैसा कि फटो नहीं फट रही है तो यह काफी मास्ट और मज़ेतार है तो अब भी Benfętा동 की तरफ現在 दोस्तों मॉडल नंबर V2029 है और Vivo ROM Fountas OS 10.5 Android वर्जन आएगा 10 जो भी सब्सक्राइब लेटेस्ट Android 10 और प्रोसेसर रहेगा 1.8 GSZ ZZ Snapdragon 4250 Octa-Core है जो काफी मुश्त है और RAM 4GB 64GB ROM के साथ दोस्तों और जैसा कि बात के काफी मुश्त है इस बजट में देखने के लिए जाए तो फॉन काफी मज़दार और लुक वाइस अपडेट सकते काफी अच्छा रहेगा दोस्तों और आपको कैसा लगा मुझे दोस्तों कमेंट सेशन में दोस्तों जरू बताएगा परेंट्स अगर आप इसे खरीदना चाहते है डिसके पर लिंक और कॉंटेक नमबर वहां पर मे अगर आपको मेरा वीडियो पसन आएगा लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकोन जरू दबाएगा